तो दोस्तो यहां पर फाइनरी वंप्लस ने वनप्लस 8 SiD के समार्फ़ून घ्रुटार तो यहां पर दोस्तो जो हम भलून्प्लस 8 प्रो कईके में ouaisुझ तो यहां पर कहा जाता है कि जो इनतियार काफ़ी मीङन होता हैलेकिन दोस्तो यहां पर जो OnePlus है इंतिया कफ़ल काफी तीखा लेके सामने आया दोस्तों यहां पर specializing बात करते हैं OnePlus 8 की दोस्तों इस smartphone ने काफी disappoint किया है दोस्तों और हम बात करते हैं खर क्या है ऐसा कि इस smartphone ने सभी लोग को disappoint किया है जानना तो वीडियो को अंतर ज़रूर से देखिए हमारी उच्प चैनल दर टेकिनिक अनलाइज पर सुरू करते हैं अचके वीडियो लेट स्टार्ट दोस्तो जैसा कि मैंने आपको बता रहे कि OnePlus 8 सीरी दोस्तो सभी को बहुत जाज रिसपॉंट किया क्या कि अश्य होते हैं बात करते है اس को समझने के लिए क्या क्यों ससक चैनल दूस्तों मैं करते हैं दोस्तों OnePlus पहले लांच हुए दे OnePlus 7T से OnePlus 7T की स्मोंडहर भास जाहनता हैम खि least तरह से यह कर levant हम के लिए लिए स्वामने बात करते हैं इन दोनमें स्मार्ट फॉन में मौजूद डिस्प्लेय कर दोनों में सेम सेम इल्टेंट कि 16.55 की फ्लूड एमॉलेट डिस्पेय मिलती जो कि 90 Hz के रीफ्रेश रेट के साथ आती है जो कि OnePlus 8 और OnePlus 70 दोनों में सेम ही मिलती है दोस्थ यहां पर लेकिन इस डिस्प्ले में धे लिए इस डिस्प्ले में भी क्यमेरा के लिए दोस्थ यहां पर ऑफ्कॉस OnePlus 8 में हमको पंचोल मिलता है लेकन OnePlus 7T में Waterdrop मिलता था पस दोसे इतना अंतर हमको देखने को मिलता है दोस्तों अब हम बात करते हैं पर कैमरा की दोस्तों यहां हम बात करते हैं OnePlus 7T में दोस्तों यहां पर हमको triple rear camera setup देखने मिलता है जहाँ मैंन कैमरा वह 48 में पेसल का Sony IMS 586 जो second camera वह 16 में पेसल का Sony IMS 586 camera sensor second camera sensor वह 16 में पेसल का ultra wide angle camera दोस्तों तीस तरह हमको मिलता है 2 में पेसल का macro camera आप देख सकते हैं OnePlus 17 हमको 48 प्लस 60 प्लस यहां पर दोस्तों हमको 48 प्लस 16 प्लस 2 का combination देखना हम पिल रहा है यहां पर दोस्तों कैमरा ने बहुत ज़्यदा किया है OnePlus 8 में जोस्तों बात करते हैं यहां पर selfie camera के लिए दोनों ही smart phone वोस्तों हमको 16 मेगा पेसल का Sony का IMX 471 camera sensor देखने को मिलता है selfie camera जो कि दोनों में चाहा है OnePlus 7T में चाहा है OnePlus 8 में सेम camera sensor देखने को मिलता है यहां पर OnePlus 7T उसमें दोस्तों हमको snapdragon का 855 plus processor देखने को मिलता है 2019 का flexive processor है दोस्तों यहां पर OnePlus 8 में पर प्रोस्तों को अपकोस यहां पर increase किया गया है जो कि snapdragon का 865 processor दोस्तों दोनों ही बहुत दमदार है यहां पर बात करते हैं यहां पर दोस्तों रेम दोस्तों यहां पर हमको दोनों ही smartphone में सेम रेम मिलते हैं जो कि LPDDR4X RAM यहां पर दोस्तों OnePlus 8 जो अभी launch हुआ है उसमें दोस्तों हमको LPDDR5 RAM देखने को नहीं मिलती है यहां पर हम मिलते हैं OnePlus 8 में भी और OnePlus 70 में बात करते हैं यहां पर बैटरी की तो बैटरी अपको यहां पर इंप्रूब की गई है यहां पर दोस्तों हमको मिलती थी 3800 MHz की बाटरी बाटरी बाहएं पर दोस्तों हमको यहां पर इंप्रूब की गई है यहां पर दोनों में सेम हमको Rapha 30T का support देखने को मिलते हैं अब अब चार्जिंग जोपाँ वह सेम मिलती है दोनों में अब दोस्तों सबसे इंपको नहीं नहीं आपको बता दी। महालु हूँ बात करते हैं तो दोस्तों सक कितनी प्राइस में स्वेसक्ष में उसक की दोसके आदर किश्की, लेकर दोस्ता हमको प्राइस बताओं तो यहां पर दोस्तों बात करते हैं बात करते हैं बात करते हैं पहला जो इसका वेरियंट है यहां पर दोस्तों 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 यहां पर दोस्तो मार्केट में 35000 के अप्रास में और इसके दिन वेसर लेंगे वाद़ के यहां पर फिप्टी-फो थाउजड के अप्रॉस में मिलेंगा मतलब कि दोस्तों यहां पर आप खुद ही सोचे कि आप यहां पर तक्रीवं 15 सूरह जार रूपए जादा देंगे वाद़ए को आपको सिंपनी बात करते हैं पॉस्टेसर लेकिन दोस्तों यहां पर С'ेवन T की हम दोस्तों 255 प्लस प्लस नो कि यहां पर वादर नोस से तक हरा रहे प्लस को क्शिर सब्सक्रीय भुल्स कि अवर्टि तो यहांपे ऐन के सब्सक्राइब बच जाएगा टो दोस्तों आपको क्या लगता है कि आपको क्या लगता है जो सही प्राइस प्राइस पर आया कि नहीं आया है यह चिंपनस्तों काफी मर्ल आ चाहीगी धा तो दौस्तो, अज़ केले बस, इतना Umil करता हूँगा, आफको मेरीटियो पसंदाऊ प्रेशिडियो को लाइब कमेंड ऑफ ने कानने आ अवर जो जो सप्कत दें लिए हमारी YouTube से सब्सक्राइब करें वीडियो अप्लेड हो कि उससे पैने उसने पहुंचे की हग के पाद हो तो आश्य वीडियो में करते की लिया ही बाइबाइब